नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो आज के इस वीडियो में हम 9 मई 2022 को NTPC CBT 2 का जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें पूछे गए ऑफिशियल पेपर को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो आप सभी को ये पता होना चाहिए कि जीके का जो हमारा सेक्शन होता है, यहाँ से टोटल 50 प्रश्न NTPC CBT 2 में पूछे जाते हैं। और इस बार अगर हम लोग लेवल 6 के प्रश्नों की बात करें तो वो आपके मॉडरेट टू टफ लेवल के ज़्यादा थे, यानी कि लगभग 25 से 26 प्रश्न ही हमारे आसान थे। बाकी के आपके जो भी प्रश्न पूछे गए थे वह या तो मॉडरेट थे या फिर आपके काफ़ी ज़्यादा टफ थे। तो इस वीडियो में हम लोग यहाँ पर सारे प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो अगर आप लेवल 2, 3 या 5 के लिए तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो को पूरा ध्यान से जरूर देखिएगा। वीडियो की हम लोग शुरुआत करें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि Unacademy पर मेरी लाइव क्लास होती है। ये जो लाइव क्लास है इसमें हम लोग उन सारे प्रश्नों को डिस्कस करते हैं जो कि आपके टीसीएस के द्वारा कंडक्ट करवाए जाते हैं, चाहे वह SSC का कोई एग्ज़ाम हो या फिर रेलवे एनटीपीसी या कोई और एग्ज़ाम हो, उन सारे प्रश्नों का लाइव टेस्ट होता है। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मेरी प्रोफाइल की लिंक मिलेगी, उस पर क्लिक करके आप मुझे Unacademy के ऊपर फॉलो कर लीजिए और यहाँ पर जो मेरी लाइव क्लास होती है उसमें शामिल होकर के आप अपने जीके और करंट अफेयर की तैयारी को और ज़्यादा बेहतर बना सकते हैं। Unacademy के किसी भी कोर्स के बारे में जानकारी चाहिए या फिर अगर आपके किसी एग्जाम को लेकर के कोई डाउट या सवाल होते हैं या आपका कोई प्रश्न है तो ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, आप इस नंबर पर मुझसे कभी भी कांटेक्ट कर सकते हैं। और अगर आपको Unacademy के किसी कोर्स पर मैक्सिमम डिस्काउंट चाहिए तो उसके लिए भी आप लोग इस नंबर के ऊपर कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए अब इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। देखिए, पहला प्रश्न जो कि टफी लेवल का था कि red earth and pouring rain नामक जो उपन्यास है इसके लेखक कौन हैं। तो पहले ये ध्यान रखिएगा कि ये हमारे करंट अफेयर का प्रश्न नहीं है। ये जो उपन्यास है इसको 1995 में लिखा गया था और ये जो उपन्यास है इसको लिखा है विक्रम चंद साहब ने। तो ये तो आपके टफी लेवल का प्रश्न था। ऐसे प्रश्न जब आपके सामने एग्जाम में आए तो इनको नमस्कार करिए और आगे बढ़िए, इनको टच आपको नहीं करना है। ऐसे प्रश्न जो बिल्कुल नहीं आते हैं उन्हें आपको टच नहीं करना है। तो इस प्रश्न का सी ऑप्शन होगा करेक्ट। अगला प्रश्न बहुत ही ज़्यादा आसान कि निम्नलिखित में से किस नदी को चीन के तिब्बती क्षेत्र में यारलुंग सांगपो के नाम से जाना जाता है। तो आपको पता ही होना चाहिए कि जो हमारी ब्रह्मपुत्र नदी है वह तिब्बत में चम युंग डुंग नाम के ग्लेशियर से निकलती है और तिब्बत में ही इसका नाम होता है यारलुंग सांगपो। उसके बाद में असम का, असम में इसका नाम ब्रह्मपुत्र होता है और जब ये बांग्लादेश में इंटर करती है तो इसका नाम हो जाता है जमुना। तो ये सारे नाम आपको अच्छे से पता होने चाहिए। यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जिनाय लुइगी डोनारुम्मा कौन थे जिनका नाम जुलाई 2021 में खबरों में आया था। अब ये देखिए, काफ़ी अंदर से प्रश्न पूछा गया था देखिए, अगर हम लोग इनकी बात करते हैं तो ये हमारे इटली देश के फुटबॉल के खिलाड़ी हैं और इटली की टीम के ये गोलकीपर हैं। पिछले साल जो हमारा यूरो कप हुआ था अफ्रीका में, सॉरी यूरोप में, उस टूर्नामेंट को जीता था इटली ने और उस टूर्नामेंट में हमारे प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट यही रहे थे। तो नाम इनका जियान लुइगी डोनारुम्मा है और इन्हीं के बारे में पूछा गया था कि ये कौन थे। तो सिंपल सा प्रश्न था, ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर खिलाड़ी। तो जिसने पढ़ा था उनके लिए आसान था, अदरवाइज ये भी हमारा एक टफ ही प्रश्न था। अगला प्रश्न है आसान सा कि ऋग्वेद 128 सूक्तों का एक संग्रह है जो कि डैश डैश मंडलों में विभाजित है। तो ध्यान रखिएगा, ऋग्वेद आपके 10 मंडलों में विभाजित है। ये हमारा सबसे पुराना वेद भी है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए बनाया गया कृत्रिम द्वीप पाम जुमैरा निम्न में से किस देश की परियोजना है? तो ये भी एक टफी प्रश्न है, जीके सेक्शन से आपके ये प्रश्न पूछा गया था। देखिए, पाम जुमैरा हमारा जो कृत्रिम द्वीप है, अगर हम लोग इसकी बात करें तो संयुक्त अरब अमीरात ने इसको डेवलप किया है। तो इस प्रश्न का डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से पॉम के ट्री के आकार में यहाँ पर यह कृत्रिम द्वीप बनाया गया है। आपको ये ध्यान रखना है कि 2006-7 में ये बनकर के तैयार हो गया था और यूएई के द्वारा इसे डेवलप किया गया है। अगला प्रश्न सिंपल सा कि मेमोरी के संबंध में यूएसबी का पूरा नाम क्या है? तो यूएसबी का पूरा नाम होता है यूनिवर्सल सीरियल बस। क्या नाम है? यूनिवर्सल सीरियल बस इसका नाम है। तो सी ऑप्शन होगा करेक्ट। अगला प्रश्न, ये तो काफी टफ था कि निम्न में से किस उपग्रह की कक्षा सूर्य समकालिक नहीं है। देखिए, जब हम लोग सन सिंक्रोनस ऑर्बिट की बात करते हैं तो इसका मतलब हम लोग 600 से 800 किलोमीटर की ऊंचाई की बात कर रहे हैं। तो जो हमारे सैटेलाइट इस रेंज में आपके स्थापित किए जाते हैं उन्हें हम लोग कहते हैं सन सिंक्रोनस ऑर्बिट के सैटेलाइट। लेकिन इसमें से आपका एक सैटेलाइट ऐसा है जो कि हमारे जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट में स्थापित है, यानी कि वो 36,000 किलोमीटर से ज़्यादा की ऊंचाई पर स्थापित है। तो ई आर एस वन की बात करें, ये भी हमारा सूर्य समकालिक है। निम्बस सेवन की बात करें तो ये भी सूर्य समकालिक है। इकोनॉस की बात करें तो ये भी सूर्य समकालिक है। लेकिन अगर हम लोग मेटियोसैट 11 की बात करते हैं तो ये नासा ने लॉन्च किया था और ये आपके जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट में स्थापित सैटेलाइट है। तो ये काफ़ी टफ प्रश्न था, सी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि प्रादिष्ट मुद्रा यानी कि फिएट मनी वह है डैश डैश है। तो ये भी आपका टफ ही प्रश्न है। इसलिए यह टफ है कि जनरली हम लोग इकोनॉमिक्स के उतने ज़्यादा कॉन्सेप्ट वगैरह पढ़ते नहीं हैं, तो फिएट मनी की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये एक ऐसी मुद्रा होती है जिसका कोई आंतरिक मूल्य नहीं होता है। तो इस प्रश्न के लिए ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगर हम लोग प्रादिष्ट मुद्रा की बात करते हैं तो मुख्य रूप से जब कोई देश संकट वाली स्थिति में होता है तो उस स्थिति में इस प्रकार की मुद्रा को जारी किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, जब आपके अमेरिका में गृह युद्ध हुआ था तो उस दौरान ग्रीन वैक्स नाम की मुद्रा जारी की गई थी। इस मुद्रा की खास बात यह होती है कि जब भी हमारे इस प्रकार की मुद्रा को जारी किया जाता है तो उसके लिए कोई भी चीज़ यहाँ पर कोष में रखने की ज़रूरत नहीं होती है। आपने ये पढ़ा होगा कि किसी देश में जब करेंसी जारी की जाती है तो उस वैल्यू का जो गोल्ड होता है उसे यहाँ पर कोष में रखा जाता है, लेकिन ये जो प्रादिष्ट मुद्रा होती है इसे जारी करने के लिए यहाँ पर कोई कोष नहीं रखा जाता है, इसीलिए इस मुद्रा का कोई भी आंतरिक मूल्य नहीं होता है। ए ऑप्शन होगा करेक्ट। अगला प्रश्न सिंपल ही था कि F R B M A को 2003 में अधिनियमित किया गया था, जिसके द्वारा सरकार के लिए राजकोषीय घाटे को कम करने के लिए लक्ष्य निर्धारित किए गए थे। तो बताइए F R B M A का पूरा नाम क्या है? तो इसका पूरा नाम है fiscal responsibility and budget management act. तो अगर आप ऑप्शन को पढ़ते तो आसानी से इसका उत्तर दे सकते हैं, डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत के निम्नलिखित में से किस पड़ोसी देश का जो क्षेत्रफल है वो सबसे कम है। अब आप इसको थोड़ा सा ऐसे मैप से इमेजिन कर सकते हैं। देखिए पाकिस्तान काफ़ी बड़ा क्षेत्रफल है, म्यांमार की बात करें ये नीचे तक है तो ये भी बड़ा है। नेपाल और भूटान में आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो सकते थे, लेकिन अगर आप थोड़ा सा भी मैप के ऊपर ध्यान देंगे तो नेपाल हमारा बड़ा दिखाई देता है मैप में इन कंपेयर टू भूटान। हाँ, अगर मालदीव ऑप्शन में होता तो मालदीव सबसे छोटा हो जाता, लेकिन मालदीव नहीं है तो सबसे छोटा हमारा भूटान होगा। यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। तो ये देख सकते हैं सारे देशों का मैंने एरिया लिखा हुआ है। जैसे भूटान का अड़तीस हज़ार किलोमीटर से थोड़ा ज़्यादा है, पाकिस्तान का आठ लाख किलोमीटर से ज़्यादा है, किलोमीटर वर्ग किलोमीटर से ज़्यादा है। उसी प्रकार से नेपाल की बात करें तो ये लगभग चार गुना बड़ा है भूटान से। म्यांमार की बात करते हैं तो ये भी हमारे छः लाख वर्ग किलोमीटर से ज़्यादा बड़ा है। तो इस प्रकार से भूटान यहाँ पर करेक्ट होगा और ये भी एक सिंपल सा ही प्रश्न था। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा पौधा अपने मूल ग्रंथियों में पाए जाने वाले राइजोबिया जीवाणु के साथ परस्पर सहजीवी संबंध के कारण वायुमंडलीय नाइट्रोजन का स्थिरीकरण नहीं करता है। देखिए आपने ये जरूर पढ़ा होगा कि जो हमारे नाइट्रोजन का फिक्सेशन होता है मुख्य रूप से दलहनी फसलों के द्वारा किया जाता है। और अगर आप ऑप्शन के ऊपर थोड़ा सा भी ध्यान देंगे तो मसूर हो गया, काबुली चना है या मूंगफली है, ये सारे हमारे दलहनी फसलों के अंतर्गत ही आते हैं। लेकिन अगर हम गूलर की बात करें यानी कि फीकस की बात करें तो ये कोई दलहनी फसल नहीं है। तो इसका उत्तर आप लोग दे सकते हैं, फिर भी इसे मैं मॉडरेट लेवल में रख रहा हूं, तो डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि वह भारतीय तबला उस्ताद, संगीतकार, तालवादक व फिल्म अभिनेता निम्नलिखित में से कौन हैं जिन्हें 1988 में पद्मश्री और उसके बाद 2002 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था? तो देखिए, तबला की बात हो तो सबसे बड़ा नाम जो हमारे देश में है वो उस्ताद जाकिर हुसैन का है। किसका है? उस्ताद जाकिर हुसैन का है। यहाँ पर डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। हालांकि उस्ताद अल्लाह रखा में आप कंफ्यूज हो सकते थे क्योंकि ये भी हमारे तबला वादक रहे हैं मशहूर, लेकिन इस प्रश्न का डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा तत्व आधुनिक आवर्त सारणी के डी ब्लॉक का तत्व नहीं है? देखिए ध्यान दीजिएगा, तो सोडियम हमारे डी ब्लॉक का तत्व है, सॉरी सोडियम आपका एल्कली मेटल है, एल्कली मेटल है, आपने ये पढ़ा होगा। उसके बाद में कैल्शियम और मैग्नीशियम की बात करें तो ये दोनों हमारी क्षारीय मृदा धातुएं हैं। सोडियम आपके पहले ग्रुप में आता है और उसके बाद में दूसरे ग्रुप में आपको कैल्शियम और मैग्नीशियम मिलेगा। तो बचता सिर्फ एक है आयरन। आयरन हमारे डी ब्लॉक का एलिमेंट है, तो यहाँ पर बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। ये आप पूरी पीरियोडिक टेबल देख सकते हैं। जब हम लोग डी ब्लॉक की बात करते हैं तो तीसरे ग्रुप से लेकर के बारहवें ग्रुप के बीच में ये जो सारे एलिमेंट हैं, ये सारे एलिमेंट हमारे डी ब्लॉक के एलिमेंट कहलाते हैं, क्योंकि इनके आखिरी कोष का जो इलेक्ट्रॉन है वो आपके डी ब्लॉक में इंटर करता है। तो इस प्रश्न के लिए बी होगा करेक्ट, और ये भी काफ़ी आसान प्रश्न था। अगला प्रश्न है कि हुगली नदी के तट पर अंग्रेजों के द्वारा पहली व्यापारिक कोठी डैश डैश में स्थापित की गई थी। तो इसे मैं फिलहाल टफ नहीं कहूँगा क्योंकि ये जनरली आपके इतिहास से प्रश्न पूछ ही लिए जाते हैं, फिर भी इसे हम लोग मॉडरेट लेवल में रखेंगे। तो सोलह सौ इक्यावन में अंग्रेजों के द्वारा पहली व्यापारिक कोठी स्थापित की गई थी। ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि किसी निश्चित समयावधि में लिंग और आयु के आधार पर जनसंख्या के विभाजन को दर्शाने वाला आरेख क्या कहलाता है? अब देखिए, इसको भी कई लोग मॉडरेट या टफ में कंसीडर करेंगे, लेकिन अगर आप इस प्रश्न के सारे ऑप्शन देखेंगे तो उसके आधार पर आप कह सकते हैं कि ये भी हमारा काफ़ी आसान प्रश्न था। आपने जनसंख्या पिरामिड जरूर कहीं ना कहीं पढ़ा होगा या किसी ना किसी फिगर में आपने जरूर देखा होगा। जनसंख्या वृत्त कोई चीज़ नहीं है, जनसंख्या अतिपरवलय, जनसंख्या घनाभ, इन तीनों का कोई सेंस ही नहीं है। तो जनसंख्या पिरामिड हो जाएगा जो कि लिंग और आयु के आधार पर जनसंख्या के विभाजन को दर्शाता है। यहाँ पर बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो ये देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का ये जनसंख्या पिरामिड बनता है। अगला प्रश्न है कि स्कैंडिनेविया एक सांस्कृतिक क्षेत्र है जो कि डैश डैश महाद्वीप में स्थित है। तो नॉर्डिक की बात की जाए या स्कैंडिनेवी नेविया की बात की जाए, ये सारे रीजन हमको यूरोप में ही देखने को मिलेंगे। सिंपल सा प्रश्न था, डी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। जब हम लोग यहाँ पर स्कैंडिनेविया की बात करते हैं तो नॉर्वे, स्वीडन और डेनमार्क, ये तीन देश इसके हिस्से हैं। और जब हम लोग नॉर्डिक देशों की बात करते हैं तो नॉर्वे, स्वीडन और डेनमार्क के साथ साथ फिनलैंड और नॉर्वे भी इसमें हो जाते हैं, सॉरी फिनलैंड एक देश, कोई और हमारा है इसमें। चलिए कमेंट में बताइएगा एक देश इसमें कौन है, शायद आइसलैंड इसमें आता है, एक बार चेक कर लीजिएगा इसके बारे में। तो यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि कल्हड़ की राजतरंगिणी में डैश डैश पर शासन वाले राजाओं के इतिहास का संस्कृत भाषा में वर्णन किया गया है। तो ये भी आसान ही प्रश्न है, पहले भी ऐसे प्रश्न पूछे जा चुके हैं। तो कश्मीर का इतिहास आपको राजतरंगिणी में देखने को मिलेगा, सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि गोवा डैश डैश को भारत का 25वां राज्य बना था। तो गोवा की अगर हम लोग बात करते हैं, आपको ध्यान रखना है कि 1961 में जब ये आज़ाद हुआ था तो उसके बाद में इसको एक केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया था, लेकिन 30 मई 1987 को छप्पनवें संविधान संशोधन के द्वारा गोवा को एक पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था। तो ये बहुत ही ज़्यादा आसान प्रश्न है, ए ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में तेलंगाना सरकार ने मेडिसिन फ्रॉम स्काई परियोजना को विकसित करने के लिए किस ई कॉमर्स फर्म के साथ में साझेदारी की थी? तो देखिए जाहिर सी बात है, अगर आपको आकाश के माध्यम से दवाइयों को भेजना है तो उसके लिए हमारी कोई ई कॉमर्स कंपनी की ज़रूरत पड़ेगी, और ये जो ई कॉमर्स कंपनी है वो आपकी फ्लिपकार्ट थी। कौन थी? फ्लिपकार्ट थी। तो ये भी आपके मॉडरेट लेवल का प्रश्न था, डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि सांची के स्तूप में निम्नलिखित में से कौन सा प्रतीक चिन्ह सारनाथ में बुद्ध द्वारा दिए गए प्रथम उपदेश को वर्णित करता है? तो ये चिन्ह भी आपने पढ़ा होगा, इसे हम लोग चक्र कहते हैं या फिर इसे हम लोग व्हील भी कहते हैं। डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। आपको पता होना चाहिए कि सम्राट अशोक के द्वारा जो सांची का स्तूप बनवाया गया था वहां पर भी आपको ये चक्र देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के द्वारा विकसित व्यावसायिक रूप से उपलब्ध हाई स्पीड वेंटिलेटर के समतुल्य कम लागत वाले वेंटिलेटर का नाम क्या था? तो टोटल इन्होंने तीन वेंटिलेटर बनाए थे, जिनमें से एक का नाम था वायु। तो ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं, एक वेंटिलेटर का नाम प्राण था, दूसरे का नाम यहाँ पर वायु था और तीसरे का नाम था स्वास्ता। तो ये ध्यान रखेंगे, ए ऑप्शन होगा करेक्ट। अगला प्रश्न, ये भी आपके टफ प्रश्न की कैटेगरी में ही आता है, क्योंकि जनरली हम लोग कभी अनुच्छेद एक सौ बयासी वगैरह नहीं पढ़ते हैं। पूछा गया है कि भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद एक सौ बयासी है उस वो क्या है? तो सिंपल सा प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। विधान परिषद के जो हमारे सभापति और उपसभापति होते हैं उनके बारे में जो प्रावधान है वो संविधान के अनुच्छेद एक सौ बयासी में मिलेंगे, और ये भी आपके टफ लेवल का ही प्रश्न था, ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा कथन अस्थायी विनिमय दर के लिए उचित है, यानी कि फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट की बात हो रही है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जब हम लोग फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट की बात करते हैं तो यह आपके मांग और आपूर्ति की बाजार शक्तियों के द्वारा निर्धारित होता है। यानी कि कहीं पर भी फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट क्या होगा ये इसके ऊपर डिपेंड करता है कि किसी भी बाजार में मांग कितनी है और वहाँ पर चीज़ों की आपूर्ति कितनी हो रही है। तो ये भी हमारे एक टफी लेवल का प्रश्न था, क्योंकि जनरली हम लोग इकोनॉमिक्स ज़्यादा पढ़ते नहीं हैं। बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि सिद्धि धमाल नाम का जो डांस है ये किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में किया जाता है? तो ये मैं मॉडरेट लेवल का कहूँगा, क्योंकि हो सकता है कभी ना कभी आपने इस डांस के बारे में पढ़ा हो। सिद्धि धमाल की बात करते हैं तो ये गुजरात का डांस है। डी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। देखिए टीसीएस आपके डांस से बहुत सारे सवाल पूछता है और इससे पहले गुजरात के कई सारे डांस पूछे भी जा चुके हैं, जैसे कि आपका टिप्पणी हो गया, भवाई हो गया, इसके अलावा गरबा है, डांडिया है, पधार है। तो ये सारे डांस हमारे गुजरात राज्य के हैं। अगला प्रश्न पूछा गया सिंपल सा कि जनवरी 2022 तक की प्राप्त जानकारी के अनुसार भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो इस समय जो हमारे अड़तालीसवें नंबर के चीफ जस्टिस हैं उनका नाम है नुथलपति वेंकट रमन। ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। और देखिए ये जो प्रश्न है, अभी जो हमारा सीजीएल का एग्जाम हुआ था उसमें भी ये सेम प्रश्न आया था। वहाँ पर थोड़े से ऑप्शन बदले गए थे, मतलब ऑप्शन वहाँ पर और ज़्यादा खतरनाक थे, लेकिन ये नाम as it as it is दिया गया था। वैसे हम लोग एन बी रमना पढ़ते हैं, लेकिन आपके सीजीएल में भी इसी प्रकार का ये प्रश्न पूछा गया था। बी ऑप्शन होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद तीन सौ बावन है ये किससे संबंधित है? बहुत ही ज़्यादा आसान प्रश्न, आपको ध्यान रखना है कि जो नेशनल इमरजेंसी होती है उसके बारे में प्रावधान आपके अनुच्छेद तीन सौ बावन में है। उसी प्रकार से राष्ट्रपति शासन या जो राज्य आपातकाल होता है वो आपको तीन सौ छप्पन या तीन सौ पैंसठ में मिलेगा, और जो हमारा वित्तीय आपातकाल होता है वो आपको तीन सौ साठ में देखने को मिलेगा। तो इस प्रश्न का बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न बहुत ही ज़्यादा आसान कि गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? ध्यान रखिएगा गांधी इरविन समझौता आपके 1931 को हुआ था। ये आपके 11 सूत्रीय मांगों के ऊपर आधारित था। सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो महात्मा गांधी और उस समय जो भारत के वायसराय थे जिनका नाम लॉर्ड इरविन था, उनके बीच में 5 मार्च 1931 को यह समझौता हुआ था। अगला प्रश्न पूछा गया, ये भी आपके टफ लेवल का ही प्रश्न है, अगर आपने कहीं से नहीं पढ़ा हुआ है इसे। 2011 की भारतीय जनगणना के अनुसार भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में जो हमारे अनुसूचित जाति के लोग हैं उनकी जनसंख्या बिल्कुल शून्य है। तो ध्यान रखिएगा, ये राज्य है आपका नागालैंड। नागालैंड जो राज्य है यहाँ पर आपको शेड्यूल कास्ट की पॉपुलेशन नहीं मिलेगी, तो ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अर्जित कुल राजस्व और कुल लागत का डैश डैश किसी फर्म का लाभ होता है। बहुत ही ज़्यादा सिंपल प्रश्न है भैया। जैसे आपने एक सौ पंद्रह रुप-, अ, एक सौ दस रुपये किसी में लगा दिए और वहाँ से आपको एक सौ पंद्रह रुपये मिल रहे हैं टोटल, यानी कि ये टोटल रेवेन्यू हो गया, ये आपकी टोटल लागत है। और अगर लाभ आपका पाँच आ रहा है तो इसका मतलब है एक सौ पंद्रह से हमने एक सौ दस को माइनस किया है। बहुत ही ज़्यादा आसान प्रश्न था, ए ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि एकाधिकार और प्रतिबंधात्मक व्यापार व्यवहार अधिनियम निम्न में से किस वर्ष प्रभावी हुआ था? तो अगर आपने 2019 वाला जब हम लोगों ने जीडी का पेपर किया था उसको कभी देखा होगा तो उसमें भी ये सेम प्रश्न एज इट इज पूछा गया था। ये जो हमारा अधिनियम है ये 1970 में लागू हुआ था। दरअसल ये एक्ट आपका पास हुआ था उन्नीस सौ उनहत्तर में ही, लेकिन इसको लागू किया गया था 1970 में। डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि विख्यात गायिका एम एस सुब्बुलक्ष्मी एक भारतीय कर्नाटक गायिका थी जिनका जन्म डैश डैश में हुआ था। तो वैसे तो हमको पता होता है कि ये आपके तमिलनाडु राज्य की हैं, लेकिन एग्जैक्ट आपसे शहर पूछा गया था तो इसलिए ये प्रश्न काफ़ी टफ हो जाता है और सारे शहर आपके तमिलनाडु के ही थे। वैसे ये हमारी मदुरई से थी, आपको ध्यान रखना है, डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि 26 जुलाई 2021 को भारत सरकार ने राष्ट्रीय अनुसंधान फाउंडेशन के लिए पाँच वर्ष की अवधि में कितने राशि का अनुदान देने की योजना बनाई है? तो इसे मैं आसान नहीं कहूँगा, ये भी हमारे मॉडरेट लेवल का प्रश्न है। राष्ट्रीय अनुसंधान फाउंडेशन के लिए सरकार ने पचास हजार करोड़ रुपए की घोषणा की थी, तो सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी भारत के पड़ोसी देश नेपाल से निकलती है? तो जैसे हमारा गंडक हो गया, या फिर आपकी गोमती नदी हो गई, घाघरा नदी हो गई, राप्ती हो गई, ये सारी हमारी नेपाल से ही निकलती हैं। तो इस प्रश्न का ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत के संविधान निर्माताओं के द्वारा सरकार का जो संसदीय स्वरूप है इसको हमने कहाँ से लिया था? तो ये जो पार्लियामेंट्री सिस्टम है ये हमने लिया था अंग्रेजों से ही, यानी कि ब्रिटेन से हमने लिया था। बहुत ही ज़्यादा आसान प्रश्न है, डी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो ये देख सकते हैं रूल ऑफ लॉ जो है, सिंगल सिटीजनशिप है, कैबिनेट सिस्टम है, ये सारी चीज़ें हमने यूके के कॉन्स्टिट्यूशन से ली है। डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि गरीबी रेखा की अवधारणा पर चर्चा करने वाले पहले राजनीतिक हस्ती या व्यक्ति कौन थे? आपने इनकी पुस्तक पढ़ी होगी, poverty and un British rule in India, और अगर आपको थोड़ा सा भी आइडिया था तो ये बहुत ही ज़्यादा आसान प्रश्न था। दादा भाई नौरोजी के द्वारा गरीबी रेखा की सबसे पहले अवधारणा दी गई थी या इसके ऊपर चर्चा की गई थी। सी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत में राष्ट्रीय ऑर्केस्ट्रा के संस्थापक कौन है? तो ये टफ प्रश्न था। जो हमारे रविशंकर साहब थे वो राष्ट्रीय ऑर्केस्ट्रा के संस्थापक थे। इस प्रश्न का सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि किस पूर्व एथलीट को BBC Indian sports women of the year 2021 में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया था? अब देखिए यहाँ पर इन्होंने एक प्रश्न में एक गलती की थी। गलती ये थी कि इनको 2020, अ, 2021 के बजाय यहाँ पर 20 लिखना था, क्योंकि जो 21 वाला ये पुरस्कार है वो आपके 2022 में दिया गया है। पिछले साल जो पुरस्कार दिया गया था वो हमारे 2020 के लिए था। तो ध्यान रखिएगा, पिछले साल यानी कि 2020 वाला ये अंजू बॉबी जॉर्ज को मिला था और इस साल की अगर हम लोग बात करते हैं तो वो हमारी कर्णम मल्लेश्वरी को मिला है। बीबीसी के द्वारा जो sports women of the year का पुरस्कार है वो पिछले साल मिला था कोनेरू हम्पी को, जो कि आंध्र प्रदेश के चेस खिलाड़ी हैं, और इस साल मिला है मीराबाई चानू को। तो ये कृपया करके ध्यान रखिएगा, कई बार इसको हमने किया भी था। ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि पाणिनि की डैश डैश नामक पुस्तक के साथ संस्कृत व्याकरण का विकास प्रारंभ हुआ। बहुत ही ज़्यादा आसान प्रश्न है। ये पुस्तक है अष्टाध्यायी, यानी कि 8 अध्याय जिसमें है। ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि नीचे सूचीबद्ध खाद्य पदार्थों में से विटामिन सी का सबसे समृद्ध स्रोत क्या है? विटामिन सी, जिसे हम लोग एस्कॉर्बिक एसिड भी कहते हैं, इसका सबसे ज़्यादा जो अच्छा स्रोत है वो हमारे खट्टे फल होते हैं, जैसे कि आपका नींबू, अंगूर, अ, अंगूर हो गया, संतरा हो गया, ये सारे हैं। बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि बंगाल की खाड़ी के तट पर कोणार्क का जो मंदिर है ये कौन सी शताब्दी में बनाया गया था? तो ध्यान रखिएगा, कोणार्क का जो मंदिर है इसे हम लोग ब्लैक पैगोडा भी कहते हैं। उड़ीसा के पुरी जिले में आपको ये देखने को मिलेगा और ये बना था 1250 में। 1250 का मतलब क्या हुआ कि ये हमारी 13वीं शताब्दी में बना था। ध्यान रखिएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अच्छा, कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि 1250 कहीं ये 12वीं तो नहीं है। जैसे आप लोग देख रहे होंगे कि इस समय 2022 है और 2022 आपकी 21वीं शताब्दी में काउंट होता है। तो उसी प्रकार से ध्यान रखिएगा कि 1250 में ये टेम्पल बना था, तो ये 13वीं शताब्दी का है। बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हेमिस गोम्पा उत्सव गुरु डैश डैश की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। ये प्रश्न भी मैं आपको कई बार करवा चुका हूँ। अगर आपको याद हो तो पिछले साल ये जो प्रश्न है वो आपके SSC सीजीएल के एग्जाम में पूछा गया था और उस समय भी मैंने आपको बताया था कि जो हमारे भगवान पद्मसंभव हैं उनकी जयंती के उपलक्ष्य में ये त्यौहार होता है। ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस सर्वेक्षण उपग्रह को नासा और इसरो के द्वारा संयुक्त रूप से प्रक्षेपित किया जाना है? तो ये जो आपका मिशन है संभवतः अगले साल के लिए प्रस्तावित है और इसका नाम ही है निसार।
निसार का मतलब क्या हुआ? NASA ISRO synthetic aperture radar. तो इसके द्वारा हमारे भूमि की सतह पर जो भी परिवर्तन हो रहे हैं उन सारे परिवर्तन को यहाँ पर ऑब्जर्व किया जाएगा और ये हमारे नासा और इसरो का संयुक्त मिशन है। ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न बहुत ही ज़्यादा आसान कि काली मिट्टी भारत में निम्नलिखित में से किस भाग में प्रमुखता से पाई जाती है? तो ये आपको मिलेगी दक्कन ट्रैप में, यानी कि जो हमारे दक्कन का पठार है, जैसे महाराष्ट्र हो गया आपका, उसके बाद में थोड़ा सा मध्य प्रदेश का हिस्सा, कर्नाटक हो गया या फिर आपका तेलंगाना है, वहाँ पर आपको ये मिट्टी देखने को मिलेगी। इसे हम लोग रेगुर मिट्टी भी कहते हैं। ये पिछली बार एनटीपीसी में पूछा गया था और ये आपकी कपास की फसल के लिए सर्वोत्तम है। ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि टाटा एयरलाइंस का शुभारंभ मूल रूप से किस वर्ष किया गया था? तो इसे भी मैं आसान ही कहूँगा क्योंकि जब से आपके टाटा को एक बार फिर से वापस, मतलब एयर इंडिया को एक बार फिर से दे दिया गया है वापस, तब से इसकी चर्चा काफ़ी ज़्यादा है। तो 1932 में जो हमारे जे आर डी टाटा साहब हैं उन्होंने इसकी स्थापना की थी। भारत सरकार के द्वारा इसको 1946 में जाकर के नेशनलाइज कर दिया गया था और अब एक बार फिर से ये टाटा के हाथों में चली गई है। डी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हेपाटाइटिस ए डैश डैश की सर्जन है जो कि हल्की से गंभीर बीमारियों का कारण बन सकती है। तो हेपाटाइटिस ए ये आपके सर्जन नहीं है, ये सूजन होगा जी। तो ध्यान रखिएगा आपके यकृत में यानी कि लीवर में जो सूजन होता है उससे जुड़ी हुई ये बीमारी है। ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अटल टनल दुनिया की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग है, यह मनाली को डैश डैश से जोड़ती है। तो ध्यान रखिएगा अटल टनल जिसकी टोटल लंबाई 9.02 किलोमीटर है, ये आपके मनाली को लाहौल स्पीति से जोड़ती है, यानी कि हिमाचल प्रदेश को लद्दाख से जोड़ती है। सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि संस्कृत मंत्रालय के द्वारा फरवरी 2021 में पश्चिम बंगाल में एक भारत श्रेष्ठ भारत के लक्ष्य को प्राप्त करने हेतु एक प्रमुख महोत्सव का आयोजन किया गया था, उस महोत्सव का नाम क्या था? वैसे आप इसको थोड़ा सा मॉडरेट कह सकते हैं, लेकिन जब आप इसके ऑप्शन देखेंगे तो आप दो में से इसको गेस कर सकते थे, यानी कि संकल्प महोत्सव का कोई मतलब नहीं है, राष्ट्रीय शक्ति महोत्सव का कोई मतलब नहीं है। हो सकता है कि आप अमृत महोत्सव या राष्ट्रीय संस्कृत महोत्सव में कंफ्यूज होते, लेकिन जो हमारा आज़ादी का अमृत महोत्सव है वो तो पूरे एक साल का प्रोग्राम है, तो ये भी नहीं हो सकता था। इसके बाद में ऑप्शन डी ही यहाँ पर शेष बचता है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न, मतलब ये अभी भी बहुत सारे एग्जाम में पूछा जाता है, जबकि लास्ट टाइम ये रिपोर्ट 2020 में आई थी। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के द्वारा तैयार मानव विकास सूचकांक रिपोर्ट 2020 में पहले स्थान पर कौन है? अभी आपके सीजीएल में भी आया था, सीएचएसएल में भी पिछले साल कई बार पूछा गया, और इसमें टॉप पर है नॉर्वे। ध्यान रखिएगा हमारा भारत लास्ट टाइम जब ये रिपोर्ट आई थी तो उस समय 131वें स्थान पर था। बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न, ये मैं काफ़ी ज़्यादा टफ कहूँगा क्योंकि हम लोगों ने तो ये पढ़ा था कि जो पिछले साल सीनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप है वो आपके पटियाला में हुई थी, लेकिन यहाँ पर प्रश्न में ये पूछा गया है कि अविनाश साल्वे ने यहाँ पर जो 3000 मीटर के स्टीपल चेज है इसको कितने समय में जीता था। तो इन्होंने एक रिकॉर्ड बनाया था, इससे पहले इन्हीं के नाम पर यह रिकॉर्ड 2019 में था, अपने ही रिकॉर्ड को इन्होंने तोड़ा था। और ये जो दौड़ है इन्होंने 8 मिनट बीस दशमलव टू जीरो सेकंड में पूरी की थी। तो ये भी आपका टफ ही प्रश्न था, ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। आखिरी प्रश्न पूछा गया था कंप्यूटर से कि निम्न में से कौन सा मानक इंटरनेट प्रोटोकॉल है जिसका उपयोग इंटरनेट से जुड़े किसी एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में फाइलों को स्थानांतरित करने के लिए किया जाता है। तो ये हमारा होता है फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। तो ये भी आपका एक आसान ही प्रश्न था, इसे हम लोग आसान में ही काउंट करेंगे क्योंकि बाकी सारे ऑप्शन अगर आप लोग देखेंगे तो ये इससे अलग है। एफटीपी ही होता है जिसका नाम फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल है, तो इसके माध्यम से हम लोग फाइल को ट्रांसफ़र करते हैं। तो इस प्रश्न के लिए बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो इस प्रकार से जो भी आपके ऑफिशियल प्रश्न पूछे गए थे जीके सेक्शन से, उनको हमने डिस्कस कर लिया है। कल रात में हम लोग 9 मई के पहले शिफ्ट के प्रश्नों को करेंगे और उसके बाद में इसी प्रकार से जो आपके टीसीएस के टफ प्रश्न आ चुके हैं सीएचएसएल या सीजीएल में, उनको भी हम लोग डेली 50 के फॉर्मेट में डिस्कस करेंगे। और जो आपके डांस हो गए या आपके संगीत से जुड़े हुए इंस्ट्रूमेंट हैं या जो हमारा शास्त्रीय संगीत है, इन सब के बारे में डिटेल में हम लोग सेपरेट क्लास में भी करेंगे। तो वो क्लास भी आपको जल्द ही मिल जाएगी, जिसके जरिए आप अपनी तैयारी को और ज़्यादा बेहतर कर सकते हैं। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।